मौजूद है इस वक्त हम सैनी फार्म Bandh Road पर और आप साफ तौर से देख सकते हैं कि सैनी फार्म Bandh Road पर एक समस्या बहुत ही गंभीर रूप लेती जा रही है। वो समस्या है यहाँ पर अवैध डंपिंग आर्ट की, जिसको लेकर यहाँ के जो मौजूदा निगम पार्षद हैं कई बार आवाज़ उठाई है। आपके अपने चैनल Crime Attach News के माध्यम से भी कई बार इस डंपिंग आर्ट को लेकर आवाज़ उठाई गई है। इसी डंपिंग आर्ट को लेकर आज Mayor साहब का दौरा था, तो चलिए जानते हैं कि किस तरीके से Mayor साहब का दौरा रहा और क्या कुछ जो अधिकारी आए थे उनका कहना रहा।
अभी हमने जितना भी कूड़ा है, हमारी दोनों काउंसलर ने और हमारी जोन चेयरपर्सन ने, Tulsi Joshi ने, Maya Bist ने और Anita Singhal जी ने, ये सब हमेशा इस कूड़े के लिए हमेशा चिंतित रहते हैं। लेकिन आज मैंने इंस्पेक्शन की है तो मुझे लग रहा है कि इनका चिंतित होना जायज़ भी है। लेकिन अभी मुझे जो डीसी साहब से पता लगा है वो यहाँ पर अपना डिस्प्यूट की वो है,
वो डिस्प्यूट है मैम,
डिस्प्यूट है इसमें प्राइवेट और
गांव सभा की डिस्प्यूट है। और दूसरा हम अलग लैंड इसकी आइडेंटिफाई कर चुके हैं मैम,
ग्राम सभा, इसमें दोनों मिक्स है। अब इसकी हम जो है अलग लैंड जो हमने आइडेंटिफाई की है, तो हम ये चाहेंगे कि ये जो कूड़ा है दूसरी जगह शिफ्ट हो जाए, FCTS पे जो है ये शिफ्ट हो जाए।
वो वहाँ हम FCTS पे शिफ्ट करेंगे मैम। 4 FCTS लगेंगी मैम।
लेकिन कितने दिन में शिफ्ट हो सकता है ये?
मैम फाइल जो है ऑलरेडी हमने DM office के मूव करा के
देखो जी, सबसे बड़ी हमारी जो इस टाइम पर प्रॉब्लम आ रही है, अगर हम काम करना चाहते हैं तब भी हम नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि Delhi सरकार ने जो हमारा बजट है वो सारा रोका हुआ है। यहाँ पर जो बजट लगता है वो हमारा लगता है 1400 करोड़ का सफाई का, लेकिन Delhi सरकार ने हमें 300 करोड़ दिया। अब आप समझ सकते हो 14 और 3 में कितना डिफरेंस आ रहा है। जब अगर इतना बजट हमारे पास होगा ही नहीं तो हम किस तरीके से सफाई करें। लोग कह रहे हैं कि जी अभी से ये हो रहा है, लेकिन लोगों को सही तरीके से मालूम नहीं है। 4 साल से जब से ये Delhi सरकार आई है MCD को इतना दुखी किया हुआ है। वो चाहते हैं कि लोग इनके पीछे पड़े ताकि साफ सफाई का काम MCD का काम आता है। और जब तक, एक सेकंड आप मेरी बात सुनिए पहले, MCD की मैं मानती हूँ गलती होगी, लेकिन इतनी गलती नहीं है, क्योंकि हमारे पास कोई बिना पैसे के कोई इक्विपमेंट नहीं है, कोई गाड़ियां नहीं है, कोई ट्रक नहीं है, हम किसको हायर करें?
बिना पैसे के आप कैसे कुछ कर सकते हो?
मैनुअल कितना काम कर सकता है? हमने यही समाधान किया है कि जैसे ही हमारे पास फंड आता है, हमने FCTS का जो लैंड जो है आइडेंटिफाई किया और FCTS बनने के बाद ये सारा कूड़ा बिल्कुल शिफ्ट हो जाएगा।
सीधा शिफ्ट।
मुझे लगता है मेरे भाइयों को जो है 6 महीने की ये परेशानी है, उसके बाद ये बिल्कुल सेटिस्फाइड हो जाएंगे। और मैं खुद आके इनको बोलूंगी जी अब भाइयों अब बताओ, अब आप क्या कहना चाहते हो।
वैकल्पिक व्यवस्था तो अभी आज हम राउंड लेने आए हैं, क्योंकि ये समस्या इतनी बड़ी हो गई है, बड़ी थी ही, बट माया जी क्योंकि रेगुलरली इसको टेकअप करती हैं, क्योंकि वो काम करती हैं, तो जो काम करता है उसको परेशानी नजर आती है और वही उसके ऊपर को विषय को उठाता है और अक्सर हमारी मीटिंगों में भी ये विषय बार बार उठा और उसको ध्यान में रखते हुए हमने आज ये राउंड रखा है Mayor के साथ में। और उनकी जो भी जुडिशरी, क्योंकि सबसे बड़ा किसी भी काम को करने के लिए, चाहे घर चलाना हो, चाहे ऑफिस चलाना हो या कुछ भी करना हो, हर चीज़ के लिए सबसे पहली जो नीड है वो फंड की है। तो फंड अगर आपके पास नहीं है तो बिना फंड के आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं। और वो आप लोगों को पता ही है कि अपने पीछे धरने प्रदर्शन भी हम कर रहे हैं और आराम से भी बोल रहे हैं कि हमें Delhi सरकार फंड दे, क्योंकि जो सैनिटेशन है बेसिक नीड है।
नहीं, बेसिकली अगर बात करें इस जो जंपिंग साइट है, यहाँ पे कूड़ा का ढेर है, इसके लिए आप लोग क्या करें, इसमें किस तरीके की समस्या आ रही है आपको?
और वो नहीं, इसके लिए भी बता रही हूँ ना, अल्टीमेटली फाइनेंशियल तो आपका इन्वॉल्व है ही है।
हाँ,
तो जब पैसा नहीं होगा, बिना पैसे के आप कैसे लेबर लगाएंगे, कैसे आप ट्रक लगाएंगे, बावजूद पैसा, जाहिर सी बात है, फिर अगर पैसा है आपके पास, सोर्सेज हैं, रिसोर्सेज हैं सब, तो आप उस काम को करने में कोई दिक्कत नहीं है।
तो ये पैसे नहीं होने के कारण यहाँ नहीं सफाई हो पा
तो क्योंकि पैसे का अभाव है।
मैडम, ये बाहर से अगर कूड़ा डाल रहे हैं तो ये भी तो MCD का है ना, रोकना तो चाहिए ना।
देखिए, इसके लिए अभी हमारा जो
पूरे जंग पेड़ पौधे सब जल रहे हैं और क्या।
इसके लिए MCTS के लिए हम लोग पूरा प्रयासरत है और फाइल हमारी मूव ऑन हो चुकी है, ग्रांट को पंजाब में है, वहाँ से फाइल क्लियर होनी है। अभी पीछे भी हमने मीटिंग की थी डीसी साहब के साथ में और उन्होंने वो सीरियसली इसको बहुत टेकअप कर रहे हैं और मे बी आने वाले कुछ समय के अंदर हमारे को इसका समाधान मिल जाएगा। तो MCTS बन जाएगा, तो उससे जो कूड़े की ये समस्या है वो तो निष्पादन हो जाएगा।
वहाँ पे ले चलो कूड़े पे,
बावजूद अभी जो हम एज ऑफ now भी हम 80 ट्रक अभी तक यहाँ से निकाल चुके हैं,
स्थानीय नहीं कह रहे कूड़े पे ले चलो जी, कूड़े पे ले चलो। आज।
2-3 दिन के अंदर।
चल रहा है, 3 दिन के अंदर अंदर का डेवलपमेंट है। पैसा नहीं होने के बावजूद अपनी पर्सनल कैपेसिटी पे डिपार्टमेंट इस चीज़ को कर रहा है। तो आप समझ लीजिए कि हम लोग कितना सीरियस हैं। बट आप ये भी समझिए कि Delhi सरकार कितनी इस चीज़ को लेकर वो है कि भाई उनको कोई फर्क ही नहीं पड़ता कि ऐसी सिचुएशन हो रखी है, डेंगू चिकनगुनिया जैसी बीमारियां जो इसको पनपाती हैं, तो उनको कोई फर्क ही नहीं पड़ता। ऐसा नहीं है ना कि जब Delhi में उन सरकार को हम चुनकर लेकर आए हैं, तकरीबन 5 साल होने वाले हैं, विधायक उनका है यहाँ पे, तो उनके पास 10 करोड़ का फंड है। 10 करोड़ का फंड इनफ होता है कहीं किसी भी एरिया को डेवलप करने में, तो वो अपने फंड से इस काम को करवा सकते थे, बट वो उसी काम को करते हैं जिस काम को ऑलरेडी अगर कॉर्पोरेशन कर रही है। तो ऐसे कामों में अगर वो अपना पैसा लगाए तो जनता को भी राहत मिलेगी।
देखिए आप, ये कूड़े का ढेर, हम लोग यहाँ पे खड़े नहीं हो पा रहे। जितने भी आज MCD के हेड ऑफिस से लेके जॉन के सारे बड़े से बड़ा अधिकारी यहाँ पर है। आज सबने अपने चेहरे पे मास्क लगा दिया, हमने उन्हें हटवा दिया है क्योंकि हम यहाँ पे रोज इस बदबू में यह क्षेत्र की जनता के साथ सफर कर रहे हैं। बहुत बड़ा इशू है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। ये एक वार्ड का कूड़ा नहीं है, ये 3 विधानसभाओं का कूड़ा यहाँ पे डल रहा है। ये देवली विधानसभा, अंबेडकर विधानसभा और Sangam Vihar विधानसभा।
रात में आकर यहाँ पे सारे कूड़ा डाल के जाते हैं, लेकिन इस कूड़े की व्यवस्था करने की जिम्मेवारी सिर्फ हम दो पार्षदों ने ले ली। आप सोचिए, जब इतनी कैपेसिटी में यहाँ कूड़ा आ रहा है, इसकी परमानेंट व्यवस्था के लिए पिछले 2.5 साल से हम लोग सदन के अंदर वार्ड कमेटीज में बोल बोल के थक गए। लेकिन MCD की प्रॉब्लम ये है कि ये ज़मीन MCD के अंडर नहीं है, ये ज़मीन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के अंडर है और जो रेवेन्यू से हमने जगह मांगी है उसके लिए भी बहुत ज़्यादा एफर्ट्स लगाने पड़ रहे हैं। रेवेन्यू वालों को भी हमने डीएम को भी यहाँ पे खड़ा किया है 1 घंटे कि देखो स्थिति, यहाँ के क्षेत्र के लोगों को कितनी समस्याओं से जूझना पड़ रहा है।
तो आपका कुल मिलाकर के ये कहना है कि Delhi सरकार की जो ये है वन विभाग, उसके अंदर में, हाँ,
लेकिन हाँ जी, रेवेन्यू डिपार्टमेंट और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट दोनों ही Delhi सरकार के अंडर आते हैं और किसी के कानों में जू नहीं रेंग रहे। हम कई बार जाके, हर बार नया डीएम आता, हम नए डीएम से हर बार मिलके आते हैं, समस्या बताते हैं, फील्ड में लेके आते हैं उनके पास 2-2 घंटे बैठकर।
आज यहाँ पे क्या कराया जा रहा है?
आज यहाँ पे हमने मेयर साहब को, अपनी चेयरमैन साहब को यहाँ पे बुलाया है। अब स्थिति इतनी खराब हो गई है, केजरीवाल जी ने फंड भी, हम लोग इस कूड़े को उठवा लेते थे, जितने एफर्ट्स लगा के हम लोग फिर भी व्यवस्था करके इतना कूड़ा यहाँ पे नहीं जमा होने देते थे, क्योंकि MCD का फंड अगर केजरीवाल जी ने रोका है तो हमारे ट्रैक्टर ट्रॉलीज और डंपर जो यहाँ से कूड़ा उठा के रोज लेके जाते थे वो बंद हो गए थे। आपने देखा होगा छोटे छोटे बच्चे यहाँ पे प्रदर्शन कर रहे थे, वो चार्ट पेपर लेके यहाँ पे आपने सोशल मीडिया पे भी देखा होगा। वो बच्चे भी आज इस लेवल पे अपनी पढ़ाई छोड़ के इस कूड़े के दान के निदान के लिए जब रोड पे निकल आई है, सोचिए कितनी बड़ी स्थिति हो चुकी है। और ऐसा नहीं है कि MCD इसका समाधान नहीं निकालना चाहती, और दोनों पार्षद हम लोग रात को सोते नहीं, 1-1 बजे तक इस वक्त।
आज के बारे में बता दीजिए कि आज क्या क्या कराया जा रहा है,
आज यहाँ पर मेयर साहिबा आ रही हैं, परमानेंट यहाँ पे कुछ ऐसी व्यवस्था हो, कहीं से भी फंड अरेंज करे, इस चाहे कहीं का भी फंड रोक के करे, लेकिन इस Kudedaan का जो कूड़ा उठने का है उसका वैकल्पिक व्यवस्था यहाँ पे करके जाएंगी।
समस्या समाधान हो, इसका वैकल्पिक व्यवस्था।
और बाकी हमारे डीसी साहब और चेयरमैन साहिबा दोनों हैं, आज मिलके कोई ना कोई ये समाधान निकालने के लिए यहाँ पे एकत्रित।
78 वार्ड में, साथ में मेरा 76 वार्ड भी लगता है। इसमें कूड़े के इतने बड़े ढेर लगे हुए हैं, इसमें 4 वार्डों का कूड़ा डलता है। और माया जी और मैं बहुत परेशान है क्योंकि जनता हमारे पास बार बार आती है, इसका कुछ समाधान निकाल लो। और मेयर माया जी हरदम प्रयास करते हैं कि हम सदन में भी बोलते हैं और जो उनकी मीटिंग में भी बोलते हैं कि इसका कुछ सुधार किया जाए। और मैं तो यही कहूँगी आज मेयर साहब को भी यहाँ पे एक दीवार होनी चाहिए, एक दीवार, लंबी दीवार हो जाए तो हमारा आधा सोल्यूशन खत्म हो जाएगा।
भाई साहब, ये समस्या लगभग 4-5 साल से बहुत गहरा गई है। यहाँ पे जहाँ जो क्षेत्र है जिसमें कूड़ा पड़ा हुआ है, यहाँ तकरीबन हजारों पेड़ थे, लेकिन MCD वालों ने जो कूड़ा घेर घेर के यहाँ पे उन पेड़ों को खत्म कर दिया, आग लगा के डिस्ट्रॉय कर दिया। और अब यहाँ पे कूड़े का इतना अंबार बन चुका है कि यहाँ लोगों का रहना दुश्वार हो रखा है।
काफी बदबू भी आती है।
बदबू आती है और गर्मी के दिन बदबू तो आती आती है, लेकिन गर्मी के दौरान और जब इसमें आग लगा देते हैं तो उससे धुआं इतना उठता है जिससे कॉलोनी में 2-3 व्यक्तियों की मृत्यु भी हो चुकी है जो बुजुर्ग थे।
तो अब क्या आज यहाँ पे Mayor का दौरा भी हुआ है, किस तरीके का आश्वासन आप लोगों को मिला है?
भाई साहब, ये एक ऐसा पर्यटन स्थल बन चुका है जिसमें कोई भी नया Mayor बनता है, कोई भी नया डीसी बनता है, कोई भी नया एसडीएम बनता है, कोई भी नया एमपी बनता है, सब यहाँ पे एक बार Mayor वो दौरा करके जाते हैं और उसके बाद यहाँ पे कोई भी प्रतिक्रिया नहीं दी जाती। ना आज तक यहाँ पे कोई विकास कार्य कुछ हुआ है। हमारी कॉलोनी जो बन के कैसी रह गई जैसे हम पाकिस्तान में रह रहे हैं, पूरे खानपुर का, तिगरी का, मदनगीर का, यहाँ अम्बेडकर सैनिक फार्म का।
लापरवाही किसकी मानते हैं, सरकार की लापरवाही या फिर किसी अधिकारी की लापरवाही?
सर, सीधी सीधी ये सरकार की लापरवाही, लेकिन सरकार प्रतिनिधित्व अधिकारी करते हैं और यह लापरवाही अधिकारियों की जाएगी, क्योंकि यहाँ पे जो मलबा गिरने की वजह से पैसा वसूला जाता है वो सीधे तौर पे इन अधिकारियों की जेब में ही जाता है।
सरकार की लापरवाही। अभी आप क्या चाहते हैं, यहाँ पर क्या बने, कोई पार्क
हम चाहते हैं यहाँ पे एक पार्क का निर्माण और जो कूड़े के लिए एक जगह लेकर जो बांध पे ही जो ग्राम सभा सरकारी जमीन जो भी आवंटित की जाए और वहाँ पे कूड़े का बना जाए, जैसे कि बाहर क्षेत्र में बना हुआ है, कॉलोनियों में बना हुआ है, जहाँ से कूड़ा एकत्रित होकर और डंपिंग स्थल पे जाए। लेकिन ये फॉरेस्ट की जमीन है, ये फॉरेस्ट वन विभाग की जमीन है जिसमें हजारों पेड़ थे, लेकिन कूड़ा घेर घेर के आग लगा के इस जमीन को खत्म कर दिया गया। धीरे धीरे आप जैसे देखेंगे कि इस क्षेत्र में भी यहाँ पे बहुत सारे पेड़ हैं, धीरे धीरे वो पेड़ भी खत्म होते जा रहे हैं।
MCD कुछ नहीं कर रही है।
MCD कुछ नहीं कर रही है। MCD का हमारी सबसे बड़ी हमारा जो दुर्भाग्य है हमारी कॉलोनी का यहाँ का ये है कि हमारे एमपी साहब BJP से आते हैं, हमारे एमएलए साहब आम आदमी पार्टी से आते हैं, हमारे काउंसलर फिर BJP से आते हैं। तो इसमें हम त्रिशंकु सरकार के शिकार हो गए हैं, जिसमें अगर एमएलए कुछ करना चाहते हैं तो BJP वो काउंसलर और एमपी नहीं करने देते, और एमपी करना चाहते तो वो काउंसलर नहीं करने देते।
और BJP सरकार का। और जी हाँ, यहाँ पे जो कूड़ा है, हम यहाँ पे प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तकरीबन 5-6 साल से, और ये प्रॉब्लम इतनी बढ़ गई है कि हम यहाँ पे इवन आप अगर मैं देखेंगे, मैंने नरेंद्र मोदी जी को टैग भी किया हुआ है ट्विटर पे, वहाँ से कोई रिप्लाई नहीं आता उनका। वो लोग अभी कुछ भी नहीं कर रहे हैं। और यहाँ पे आज एक अधिकारी आए हैं, वो बोल रहे हैं कि कॉलोनी के अंदर हम कूड़ादान बनवा देंगे। जब कूड़ादान यहाँ पे है, हम उसको सफाई के लिए रिक्वेस्ट कर रहे हैं, हमेशा से रिक्वेस्ट करते हैं कि इसकी सफाई करवाओ, सफाई करवाओ, कोई एक्शन नहीं लिया जाता। मैंने इतने पब्लिक ग्रीवेंस डाले हैं नेट पे, कुछ कोई उसका कोई रिप्लाई नहीं आता।
कहाँ कहाँ आपने शिकायत की है?
मैंने पब्लिक ग्रीवेंस डाला है, एक पब्लिक ग्रीवेंस साइट है, गवर्नमेंट की साइट है, वहाँ पे मैंने जो स्टेट गवर्नमेंट होती है, सेंट्रल गवर्नमेंट होती है, वहाँ पे डायरेक्ट रिप्लाई करें हैं।
लिखित आवेदन किया या
लिखित आवेदन भी किया है मैंने, मेरे पास उसके मेल्स पे वो पड़े होंगे, बैकअप्स पड़े होंगे, वो मैं दिखा सकता हूँ।
लिखित आवेदन हर डिपार्टमेंट में करा है।
दूसरा ये यहाँ पे हम ये चाहते हैं कि ये जो कूड़ा है, इस कूड़े का कुछ परमानेंट सोल्यूशन चाहिए हमें। यहाँ पे छोटे छोटे बच्चे हैं और जितने भी लोग यहाँ पे हैं, इतना सारा सब कुछ फेस करते हैं, बदबू फेस करते हैं, पास में स्कूल है, बच्चे इतना बदबू फेस करते हैं।
पास में स्कूल भी है,
और मैं आपको बताऊं, मैं अपने घर पे बैठा होता हूं, मैं पूरे दुर्गा विहार के वासियों से ये पूछ भी सकता हूं कि जब हम घर पे बैठे होते हैं, ये जो बदबू आती है ये हमारे घरों तक आती है।
इससे कितनी आबादी अफेक्टेड है?
इससे तकरीबन दुर्गा विहार, Sangam Vihar तकरीबन 20 लाख की आबादी, 20-50 लाख की आबादी।
पूरा दुर्गा विहार अफेक्टेड है, पूरा आराम से पूरा दुर्गा विहार अफेक्टेड है।
देखा दोस्तों आपने, साफ तौर से समस्या बहुत ही विकट है। Mayor साहब का दौरा हुआ था अभी हाल ही में, क्या कहना था Mayor साहब का और बाकी जो अधिकारीगण थे उनका, वो आपके समक्ष था। और अभी हाल ही में जब वो दौरा हुआ था, दौरे से पहले यहाँ जो एरिया था, इस एरिया की पूरी तरह से सफाई की गई थी। और जबकि यहाँ पर सफाई की अगर बात करें तो बहुत ही कमी देखी जाती है, और लेकिन अधिकारी जब जिस टाइम आने होते हैं, वीआईपी का दौरा जिस टाइम होता है, उस टाइम सफाई जो है वो भरपूर की गई थी। खबरों के सफ़र में है भी बहुत कुछ और बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Crime Attach News.